बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी का अन्बॉक्सिंग वाला यूटूब चैनल पे दोस्तों मेरा नाम है अशिश पांडे और आज हम दोस्तों रिव्यू करने वाले है यहाँ पर मोटोरोला पेस 120 का दोस्तों इसको अन्बॉक्स करेंगे और उसके बाद देखें इसके अन्बॉक्सिंग तो चलिए दोस्तों करते हैं यहां पर इसको अन्बॉक्स यहां पर आप देख सकते हैं कि मोटोरोला पेस 120 और कुछ में हाइलाइट्स जो स्पैसिफिकेशन से 10 mm का ड्राइवर है वाल्यूम कंट्रोल आपको मिलने वाला है वो मैं अभी आपको द जो एप है इसको इंस्टॉल करना पड़ेगा अपने फोन में उसके बाद आप इयर फोन की मदद से इसको अलक्सा की तरह भी अपने फोन में कुछ स्किल्स हैं जो 20,000 स्किल्स लगभग हैं उन्हें आप यूज कर पाएंगे तो फिलाल चलिए मैंने इसको खोल दिया है औ और आप उसको चेक कर सकते हैं और यह कुछ इस तरीके से बाक्स खाली हो गया है इसमें अगर हम देखें तो कुछ इस तरीके का यहां पर दोस्तों जो यह एर फोन निकल के आते हैं वह ऐसे हैं तो और बहुत अच्छे लग रहे हैं इसको फिलाल साइट के में रखते हैं और देखते हैं यहां पर एक्स्ट्रा कोछ एर टेप्स आपको मिल जाती हैं और एक नॉर्मल सा नीट अन क्लीन और सिंपल दोस्तों यहां पर आपको वारंटी कार्ड और दोस्तों आपको यूजर मैनुल मिल जाता है जो कि एक कम पेपर वेस्ट करने की तरफ इक अच्छ यहां पर आप देख सकते हैं निकल प्लेटिट जैक है जो कुछ इस तरीके का देखता है और जो दोस्तों यहां पर टैंगल फ्री वायर है वो कुछ ऐसी है आप देख सकते हैं और मतलब काफी एक ग्लॉसी सा फिनिश दिया हुआ है और मतलब और से पकड़ने में भी काफ काफी स्मूद फिनिश है और यहां पर आप देख सकते हैं जो इस तरीके के का यहां पर एक फिनिश थे के पे तो अलोब काफी अच्छी फिनिश है और यहां पर यहां पर करने से तो ये थोड़ा ज़्यादा एफेक्टिव लगता है पर लॉंग टर्म में ये वाले बटन में मैंने देखा है प्रॉब्लम आती है अब इसमें आती है या नहीं आती इसके लिए तो दोस्तों तीन-चार महिने वेट करना पड़ेगा तो वह मैं नहीं कह सकता पर ऑल बजट रेंज में आपको सब कुछ मिल रहा है बटन भी दे दिया स्टाइल मानने के लिए कि आप साउंड को अपने हिसाब से जब चाहें कि किसी से बात कर रहे हैं किसी ने आपको टॉप दिया आप म्यूजिक सुन रहे थे तो अचानक मोबाइल निकालना पड़ता और व आपने में थोड़ा सस्ता सा फील आता इनको लेके हाथ में कि ऐसा लगते काफी सस्ते से हैं और पीछे यह एक अलग ही छनी आपको मतलब चाहे चाहने मारी चनी टाइप का लगेगा पर जो भी है लुकिंग वाइस अच्छा है थोड़ा अलग डिफेंट लुक दिया तो आल ओवर तो यार प्लास्टिक पर अभी स्क्रेच तक नहीं आया है तो काफी डूरिबिल्टी हम कह सकते हैं ठीक है और मजबूत है मतलब ऐसा नहीं कि प्लास्टिक है तो आपने कहीं रख दिये या गिर गए तो चटक जाएंगे तो ऐसा तो नहीं है अभी मैंने आप तो वही है साउंड के लिए आप खरीदते हो साउंड ही अच्छी नहीं हुई तो मजा नहीं आएगा तो साउंड दोस्तों मैं अभी आपको शेक करके बताने माला हूं तो वीडियो को अभी एंड तक देखना एंड में मैं आपको बताऊंगा कि आपको इसको खरीदना चा अच्छी खासी करीब है मतलब कानों में फस्ते हैं और ज्यादा सफ्रोक्रिशन भी नहीं होता है थोड़ा आपको अच्छा वेंटिलेशन में जाता है इनमें तो कानों में थोड़ा ऐसा नहीं लगेगा कि दम भरा भरा सा है कि दम घुट रहा है ऐसा कुछ फिल नहीं लगा कि हाँ भाई कुछ चारसो पांशो रुपे में इसमें कुछ खास मिल रहा है कि आपको इसमें बेस नॉर्मल मिलता है बहुत ही अच्छा वेस अगर मैं बेस को दस में से नंबर दो दोस्तों तो मैं अगर मैं अलोवर म्यूजिक आउटफुट को यहां पर नंबर दोस्तों आपको ट्रबर्ल्स बहुती नॉर्मल मिलते हैं ज्यादा यह है कि साउंड बहुत ही ले सकते हैं और कुछ और ओप्शन भी मैंने-े लिशे description में suggest किये हैं आप उनको भी देख सकते हैं मैं strongly इसको recommend बिलकुल नहीं करूँगा क्योंकि बहुत ज्यादा अच्छा नहीं है और overall durable है मैंने durability test तो आपको करके दिखाई दिया इससे ज्यादा durable वैसे भी एरफोंस नहीं होते हैं फिर मैंने बताई रखा है पहले भी वीडियो में कि आप फिर speakers खरीद लिजिए आप यह फोन नहीं यूज़ कर पाएंगे अगर आप इतना ज्यादा रफ यूजर हैं तो तो आशा फोन के बारे में कोई सवाल हो कुछ पूछना चाते हो क्या सोचते हो आप बता सकते हो नीचे description में खांक्यू दोस्तों आपका वडियो देखने के लिए अगर अगर में अगर